अब नए अंदास में नजर आएगी एर इंडिया, बदल गया है लोगो जी हाँ एर इंडिया को मिल गई है नई पहचान, नए अंदास में उडान भरने को है तैयार रिकॉर्ड 470 नारो एंड वाइड बॉड़ी जेट्स का ओडर देने के बाद एरलाइन के लिए नया लोगो जारी करके टाटा समू ने एक और मील का पत्थर पार कर लिया कमपनी खुद को ग्लोबल एरलाइन के स्टैंडर्स के हिसाब से तयार कर रही है टाटा ग्रूप के अधिग्रहन के बाद रीब्रैंडिंग के तहट एर इंडिया का नया लोगो चारी किया गया अब एर इंडिया के विमानों पर नए अंदाज में इसके नाम नजर आएंगे नया लोगो एरलाइन के प्रतिस्टित महराजा मैसकोट का आधूनिक रूप है जिसमें अधिक स्टाइलिश डिजाइन लाल सफेद और बैगनी रंग की नई कलर स्कीम शामिल है नए लोगो को लॉंच करते हुए टाटा संस के चेर्मैन ने कहां कि नया लोगो असिमित संभावनाओ का प्रतीक है एरलाइन का नया लोगो पुराने लोगो की जगह लेगा जिसमें विशिष्ट नारंगी कुनार चक्रि से शुशो भित एक लाल हंस दिखाया गया था पचले 12 महीनों में उन्होंने एक मजबूर्ट टीम तयार की है और लगातार विमानों को बहतर बनाने की दिशा में काम कर रहे हैं ताकि ग्लोबल स्टैंडर्स के हिसाब से उन्हें तयार किया जा सकी नए लोगों में एरलाइन ने एर इंडिया के गहरे लाल अक्षरों को बरकरार रखा है लेकिन उनका फॉन्ट अलग है कलर स्कीम में विमानों के नीचे लाल रंग का एक पैच वे शामिल है जिस पर सफेद रंग में एर इंडिया लिखा हुआ है अतादे की इस साल के फरवरी में एर इंडिया ने विमानन शेत्र के सबसे बड़ी डील की एर इंडिया का मालिकाना हक रखने वाली कमपनी टाटा संस ने एलान किया था कि एरलाइन सिक्योरिटी, कस्टमर सर्विस, टेकनोलोजी, इंजीनियरिंग, नेटवर्क और मानव संसाधन की दिशा में बड़े पदलाव की यात्रा पर है ताटा ग्रूप कुल 470 विमान अपने बेडे में शामिल करने वाली है टाटा ने ये सौधा विमानन शेत्री की टॉप कमपनी अमेरिका की बोईंग और यूरोप की एर बस से की है अगर रकम के हिसाब से देखे तो ये डिल 80 अरब डॉलर यानी की 6 दशबलव 4 लाग कड़ो रुपे की है बात करी कि कब से दिखेगा नया लोगो तो एर इंडिया ने कहा कि नया लोगो यात्रियों को दिसमबर 2023 से शुरू होने वाली यात्रा के दौरान दिखाई देना शुरू हो जाएगा कमपनी सबसे पहले ए 350 विमान पर अपना नया डिस्पले करेगी ऐसे ही अन्य खबरों के जानकारी के लिए देखते रहे है बिग न्यूस of a soaring nation Air India